नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों, 4 जुलाई से लेकर के 12 जुलाई का समय कोई कांधा देने वाला भी नहीं मिलेगा। बस ये गलती मत करिएगा, क्योंकि अक्सर जीवन में हमारे कर्म ही हमारे साथ न्याय करते हैं। अच्छे कर्म अच्छे परिणाम देते हैं और बुरे कर्म अंत समय पर हमें मात देते हैं। आज की वीडियो पूरी तरह से ग्रह गोचर पर आधारित है। सूर्य देवता आपकी मिथुन राशि पर ही चल रहे हैं और शुक्र का महागोचर बहुत समय का इंतजार अब सफल होने वाला है। वीडियो में काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं, सावधानियां हैं, उपाय हैं। बिल्कुल अंत तक देखकर एक एक बात को अच्छी तरह से समझिएगा। लेकिन सर्वप्रथम भोलेनाथ के सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें। आपके सारे बिगड़े काम अवश्य ही बन जाएंगे। देखिए, जो 10 दिन का समय हमने आपको बताया है, यहाँ पर आय कम है और खर्चा ज़्यादा है, और जीवन में अगर हमें आगे बढ़ना है तो आय ज़्यादा करके खर्चों को कम करना होता है। यहाँ पर बैलेंस थोड़ा सा बिगड़ता हुआ नज़र आ रहा है, यहाँ पर परिस्थितियाँ थोड़ी सी बिगड़ती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि पैसा शुरुआती दौर में तो होता है, यानी जब महीने की शुरुआत होती है जब आपके पास अच्छा खासा पैसा होता है, लेकिन जैसे जैसे महीना आगे बढ़ता है वैसे वैसे देखा ही जा रहा है कि आपकी किस्मत में पैसा खर्च बहुत ज़्यादा होना लिखा होता है। तो इसका कारण क्या है दोस्तों? इसका कारण है आप खुद, क्योंकि जीवन में आप ऐसी ऐसी जगह खर्च करते हैं जहाँ पर खर्च नहीं करना चाहिए और वहाँ पैसा खर्च करके आप अपनी परिस्थितियों को बिगाड़ लेते हैं। लेकिन जहाँ पर वाकई में खर्च की ज़रूरत होती है, जहाँ वाकई में आपको पैसा लगाना चाहिए, आप उन जगह से दूर रहते हैं। तो यहाँ आपको थोड़ा सा बच कर के रहना है, अपनी परिस्थितियों को थोड़ा सा संभालना है, सुधारना है और हालात बिगड़ने से पहले बचाना है, वरना कोई कांधा देने वाला भी नहीं होगा। आने वाला जो समय है दोस्तों, आस्तीन के कुछ सांपों से आपको यहाँ सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि दोस्तों कुछ लोग ऐसे हैं जो जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद कर देते हैं और आपको उन्हीं लोगों से खतरा यहाँ पर बन रहा है। तो उन लोगों से आप जितना सावधान रहेंगे, जितना बच कर रहेंगे, आपके लिए उतना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। और हमेशा किस्मत के भरोसे रहना छोड़िए। बहुत सारे लोग हैं जो किस्मत के भरोसे रहते हैं कि अगर किस्मत में लिखा होगा तो मेरे पास आ जाएगा, लेकिन हम हमेशा कहते हैं कि लोहे के गर्म होने का इंतज़ार मत करिए, उसे अपनी तपन से गर्म बनाइए, यानी अच्छा समय आने का इंतज़ार मत करिए, जो समय चल रहा है उससे अपने अनुकूल बनाने की कोशिश करिए। आपकी ज़िंदगी में काफ़ी अच्छे परिणाम यूँ ही दिखने लगेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, आर्थिक मामलों में धीरे धीरे ही अब सुधार होगा। अगर आपकी पैसों की स्थिति थोड़ी बिगड़ी हुई है तो आप सोचें कि कल के कल सब कुछ सही हो जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। धीरे धीरे जा कर के ही आपकी गाड़ी पटरी पर आएगी। भगवान पर आप भरोसा रखें, जिन्होंने आपको बनाया है उन पर भरोसा रखें, क्योंकि अगर आपको जन्म दिया है तो आपके बारे में भी कुछ तो सोचा ही होगा।
बैंक में जो जमा पूंजी थी उसमें वृद्धि होने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों, किसी महत्वपूर्ण योजना हेतु पर्याप्त धन आपको प्राप्त होने वाला है। कई बार हमारे काम इसलिए बिगड़ जाते थे तो क्योंकि योजना तो होती थी लेकिन पैसा नहीं होता था। प्लान रेडी रहता था लेकिन लगाने के लिए पैसे नहीं होते थे आपके पास। लेकिन अब वो योजना सार्थक होगी और महत्वपूर्ण योजना पर्याप्त धन प्रदान करेगी। साथ ही साथ दोस्तों, दूर देश में किसी परिजन की ओर से उपहार यहाँ पर प्राप्त होने वाला है। इसी के साथ साथ जमा पूंजी धन में वृद्धि होने वाली है। संपत्ति के क्रय विक्रय में यहाँ पर लाभ होने वाला है। साथ ही साथ शेयर लॉटरी से धन की प्राप्ति होने वाली है। अच्छी खासी मात्रा में आपको धन प्राप्त होगा और किसी अधूरे कार्य के पूर्ण होने से आपके व्यापार में चार चाँद लग जाएँगे, ये बहुत बढ़िया बात है। साथ ही साथ दोस्तों, ससुराल से अथवा किसी विपरीत लिंग से धन और आभूषण प्राप्त हो सकते हैं। ऐसे में महत्वपूर्ण कामों में बिना विघ्न, बिना बाधा आपका वो काम बन जाएगा। लेकिन दोस्तों, घमंड को अपने आप से कोसों दूर रखना है। कई बार ऐसा हो जाता है कि इंसान के काम जब बनते हैं अच्छे तो उसके चेहरे पर स्माइल तो होती है, लेकिन ये स्माइल कहीं ना कहीं अभिमान लेकर आ जाती है। तो वो अभिमान जो स्माइल है वो आपका घमंड न बन जाए, इस बात का ध्यान आपको रखना है। साथ ही साथ दोस्तों, इन दस दिनों में आपको ऋण लेने की नौबत भी आ सकती है, उधार कर्ज लेने की नौबत भी आ सकती है, वहाँ थोड़ा सावधान आपको रहना होगा। साथ ही साथ कोई ऐसा लोन जो पेंडिंग पड़ा हुआ था, शुक्र के महागोचर के प्रताप से आप इतने सक्षम होंगे कि आप उस लोन को चुका पाएंगे, ये बहुत बढ़िया बात है। पुराने घर को छोड़कर नए घर में भी आ सकते हैं, पूरी पूरी संभावनाएं बन रही हैं। साथ ही साथ भूमि, मकान इत्यादि खरीदने की योजना जो है वो सफल होने वाली है। शेयर लॉटरी से धन प्राप्त हो सकता है, लेकिन उलझना नहीं है। कई बार क्या होता है, हम किसी चीज़ के आदी हो जाते हैं, किसी चीज़ पर निर्भर हो जाते हैं, और वो जो निर्भरता है वो कुछ समय तक काफ़ी सुख देती है, लेकिन जब कुछ बिगड़ता है ना, वो निर्भरता हमारे लिए दुख का सबसे बड़ा कारण बन जाती है। तो वहाँ सावधान रहना है। साथ ही साथ दोस्तों, धन चोरी होने की भी संभावना बन रही है, ये बात भी आप ध्यान रखिए। धन चोरी हो सकता है, सतर्क और सावधान रहिएगा। यदि स्वास्थ्य संबंधित कोई समस्या हो तो तुरंत उस पर ध्यान आपको देना है, अन्यथा स्थिति गंभीर भी हो सकती है। कई बार हमारे छोटी-मोटी जो स्वास्थ्य में लक्षण दिखाई देते हैं तो हम सोचते हैं कि सामान्य गोली दवाई से सही हो जाएगा, लेकिन जब आपको लग रहा है कि नहीं हो रहा तो गोली पे गोली, दवाई पे दवाई आपको नहीं लेनी है और डॉक्टरी परामर्श लेना है, क्योंकि ये नकारात्मक ग्रहों का असर भी हो सकता है।
कोर्ट कचहरी के मामले में निर्णय आपके पक्ष में आने की बड़ी संभावना है, लेकिन धन हानि न हो इस बात का ध्यान रखें। कई बार हम इस तरह के फैसलों में अपना पक्ष मजबूत रखने के लिए धन लगा देते हैं, तो वो ज़रूरत नहीं है, फैसला यूं ही आपके पक्ष में आने वाला है। इसी के साथ साथ किसी व्यापारिक योजना की शुरुआत करने से आय में वृद्धि होने वाली है और प्रेम संबंधों में धन और उपहार की आपको प्राप्ति होने वाली है। महत्वपूर्ण कार्य में सरकारी विभाग के कारण बाधा उत्पन्न हो सकती है, वहाँ पर आप थोड़ा सावधान रहें, सतर्क रहें, इतना आप ध्यान रखें। धन हानि हो ना हो, आपके मान हानि नहीं होनी चाहिए, यानी कि लोगों के बीच में आपकी छवि खराब नहीं होनी चाहिए कि उस इंसान ने ऐसा कर दिया, उस इंसान ने ऐसा कर दिया। आपको अपनी छवि को कुछ ऐसा बनाना है कि जब आपका बुरा समय भी आए और आपके बारे में ये अफवाह भी उड़े कि उस व्यक्ति ने ऐसा कर दिया, तो लोग केवल एक ही बात कहे कि वो व्यक्ति बहुत सही है, वो ऐसा कुछ नहीं कर सकता, उसका समय ख़राब होगा। तो व्यवहार अच्छा बनाना है। व्यवहार जितना अच्छा होगा लोग उतना ही आपसे जुड़ेंगे, और व्यवहार अगर ख़राब होगा तो कोई कांधा देने वाला भी नहीं मिलेगा। ये बात आप ध्यान रखिएगा, ये घटना होकर रहेगी। कर्मों का खेल है और शनिदेव भी कर्मों का फल प्रदान करते हैं। अगर कर्म अच्छे हैं तो फल भी अच्छा मिलेगा, लेकिन कर्म अगर बुरे हैं तो फल भी बुरा ही मिलेगा। इसलिए बहुत सावधान आपको रहना है। और साथ ही साथ दोस्तों, जो आने वाला समय है ये उन लोगों के लिए अच्छा है जो विद्यार्थी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए समय बेहतरीन है। चिंता की कोई बात नहीं है, परीक्षा परिणाम की चिंता बिल्कुल भी ना करें। बस जाते जाते शिवलिंग पर एक बिलपत्र चिपका कर जाइए, उसके बीच वाली पत्ती पर शहद लगाकर, और बाबा से प्रार्थना करके अपनी वो एग्ज़ाम दीजिए। परिणाम इतने ज़बरदस्त आएंगे कि आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। बेरोज़गार लोगों को रोजगार के साधन अब प्राप्त होंगे, क्योंकि काफ़ी समय से स्ट्रगल उनका चल रहा है और काफ़ी समय से वो प्रयास में थे, लेकिन शुक्र का महागोचर बहुत अच्छे रिजल्ट उन्हें दिखाएगा और उन्हें भी अपनी ड्रीम जॉब दिलाएगा। लेकिन दोस्तों, जल्दीबाजी में, हड़बड़ाहट में कोई भी काम न करें, ये सलाह हमारी खास आपको रहेगी, वरना आपका वो काम बिगड़ सकता है। आगे वीडियो में महत्वपूर्ण सावधानियां हैं और अंत में दो उपाय भी हैं। तो सावधानियां तो हम बता चुके हैं, उपाय अब बताने जा रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपके जीवन में धन संपदा की कमी है, अगर आपके जीवन में धन संबंधित दिक्कतें हैं, तो आप, आप एक काम कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन आपको कच्चा दूध लेना है। जी हाँ दोस्तों, कच्चा दूध लीजिए और उसे तुलसी माता के पौधे में डालिए। जड़ों को अच्छे से सींचिए उस कच्चे दूध से।
और वहाँ पर एक सिक्का चढ़ा दीजिए। और मंत्र क्या बोलना है, परिक्रमा करनी है आपको ग्यारह मंत्र बोलना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। ग्यारह परिक्रमा करिए और तुलसी माता के पौधे की जड़ के पास से थोड़ी सी मिट्टी लीजिए और अपने माथे पर तिलक लगा लीजिए, अपने माथे पर टीके लगा लीजिए। बहुत अच्छा उपाय है ये, इससे बहुत अच्छे लाभ आपको जीवन में देखने को मिल जाएंगे। अब अगला उपाय दोस्तों क्या रहेगा, वो भी बहुत ज़्यादा देखने का विषय है, बहुत ज़्यादा जानने का विषय है। अगला जो उपाय है मंगलवार के लिए, गौर फरमाइएगा, हनुमान जी के मंदिर जाना है और उन्हें एक पान का बीड़ा चढ़ाना है। कहते जिन लोगों की नौकरी में समस्या आ रही होती है, बेरोजगारी के आलम से जो जूझ रहे होते हैं, व्यापार में तरक्की नहीं मिल रही, नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल रहा, वे लोग हनुमान जी महाराज को पान का बीड़ा जरूर चढ़ाएं, क्योंकि इससे उन्हें बहुत प्रसन्नता होती है। ये उनके प्रिय भोगों में से एक है। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में हमने बात करी 4 जुलाई से लेकर 12 जुलाई के बारे में, और वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। बहुत बहुत धन्यवाद।